Hello friends, welcome to my channel. मैं खुशबू और आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज मैं लेके आ रही हूँ टू टियर केक्स। और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो चलिए मैं मिलती हूँ अपने आगे के वीडियो में। और ये देखिए मैं आठ इंच का केक टिन ली हूँ और इसे मैं ऑयल से ग्रीस कर लूँगी चारों तरफ से। आप इसमें बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। हम इसलिए ये बटर पेपर वगैरह ये सब मैदा लगाते हैं कि, कि हमारा केक चिपके ना। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा मैदा इसमें डाल दिया है और इसे स्प्रिंकल कर लूँगी, चारों तरफ मैं फैला दूँगी मैदा को और जो एक्स्ट्रा मैदा होगा मैं उसे निकाल लूँगी। और ये देखिए मैंने एक बाउल लिया है, इसमें फोर टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है और डेढ़ कप मैंने इसमें शुगर पाउडर ऐड किया है और एक कप मैं मिल्क इसमें ऐड करूँगी। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। और ये देखिए मैंने स्ट्रेनर में तीन कप मैदा डाल दी हूँ और टू टेबल स्पून मैं इसमें मिल्क पाउडर ऐड करूँगी और इसी स्पून से मेज़र करके मैं two tablespoon cocoa powder add करूँगी। और दो छोटा चम्मच मैं इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करूँगी और एक छोटा चम्मच मैं इसमें बेकिंग सोडा ऐड करूँगी और इन सबको मैं अच्छी तरह से छान लूँगी। और इसमें हमारा एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए, तभी हमारा केक का बैटर अच्छा बनेगा और केक भी हमारा अच्छा बनेगा और इसलिए मैं छानना बहुत ज़रूरी है। और ये देखिए मैं माइक्रोवेव को प्री हीट करने के लिए लगा रही हूँ। 180 डिग्री पे मैं 15 मिनट के लिए प्री हीट कर लूँगी माइक्रोवेव को। अब मैं इसमें ये मैदा वगैरह जो सब मैंने मिक्स किया था अब मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इसे मैं। हमारे केक के बैटर को ना ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला, मीडियम ही हमें रखना है।
तो ये देखिए अभी हमारा केक का बैटर जो है थोड़ा गाढ़ा है तो इसे मैं थोड़ा पतला करना तो इसमें मैं थोड़ा सा और मिल्क ऐड करूँगी। हमें एक ही बार ज़्यादा मिल्क नहीं डालना है थोड़े थोड़े करके मिल्क हमें डालने हैं। तो ये पूरा केक का बैटर हमें बनाने में डेढ़ कप मिल्क लगा है। और मैं इसमें केक टिन में डाल दूँगी बैटर को। अब हमें इसे अच्छी तरह से टैप कर लेना है, जो ये बबल्स वगैरह होंगे ये निकल जाएँगे। अब मैं देखिए केक टिन को डाल दी हूँ माइक्रोवेव में, इसे 180 डिग्री पे मैं 30 मिनट्स के लिए बेक करूँगी केक को। तो ये देखिए हमारा केक बन चुका है। अब मैं इसमें टूथपिक डाल के चेक करूँगी केक हमारा बेक हुआ कि नहीं। देखिए ये हमारा केक एक भी इसमें चिपक नहीं रहा तो हमारा पूरा क्लीन निकला है टूथपिक तो हमारा केक अच्छी तरह से बेक हो चुका है। इसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाला है और एक कप मैंने शुगर पाउडर डाला है और एक कप मैंने मिल्क डाला है और दो कप मैंने इसमें मैदा ऐड किया है और और एक टेबल स्पून मैंने कोको पाउडर ऐड किया है और एक टेबल स्पून मैंने बेकिंग सोडा और एक टेबल स्पून मैंने बेकिंग सोडा यूज़ किया है और इन सबको मैं अच्छी तरह से छान के इसमें मिक्स करके इसका बैटर बना लूँगी। उस, उसका हमें आधा डालना है ये छोटे केक में, जितना मैंने सब उसमें डाला था, कोको पाउडर, सोडा वगैरह सब इसमें छोटे केक में हमें आधा डालना है उसका। और इसमें मैं एक कप मिल्क ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारा मिल्क बैटर बन के तैयार है। अब मैं केक टिन में डाल दूँगी। ये हमारा सिक्स इंच का केक टिन है। और इसे मैं अच्छी तरह से टैप कर लूँगी और इसे भी मैं 180 डिग्री पे 30 मिनट्स के लिए बेक कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा केक बन चुका है। अब इसे मैं टूथपिक से चेक कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा टूथपिक पूरा क्लीन निकला है। तो हमारा केक अच्छी तरह से बेक हो चुका है। अब हमें इसे कम से कम 15 से 20 मिनट ठंडे होने के लिए रखना है, तभी हमें इसे निकालना है केक टिन से बाहर केक को।
ये कटोरे के चारों तरफ़ मैंने चाकू लगा के तब केक को निकाला था। हमें गर्म ही केक को नहीं निकालना, नहीं तो हमारा केक टूट जाएगा। ठंडे होने के बाद ही हमें केक को निकालना है और जो ऊपर वाला पोर्शन है उसे हमें काट लेना है और चाकू से मैं चारों तरफ़ से निशान लगा लूँगी और धागे की सहायता से मैं क्रॉस बना के ऐसे केक को काट लूँगी। दोनों केक को मैंने धागे की सहायता से काट लिया है टू लेयर में।
तो ये देखिए हमारा केक टू लेयर में कट चुका है और ये मैंने शुगर सिरप बनाया, इसमें मैंने थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाला है, इससे इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। और ये मैंने व्हिपिंग पाउडर लिया है, इसी से मैं व्हिपिंग क्रीम बनाऊँगी। और ये देखिए मैंने कटोरे में बर्फ़ जमा लिया था, इसे हमें ठंडे टेम्परेचर पे रख के ही व्हिपिंग क्रीम बनाना है। तो इसमें मैंने एक कप दूध डाला है व्हिपिंग क्रीम बनाने के लिए। अब इसे मैं बीटर से बीट कर लूँगी पंद्रह मिनट के लिए, कम से कम हमें पंद्रह मिनट तक बीट करना है इसे। और इसमें मैं थोड़ा सा वेनिला एसेंस डाल रही हूँ और इसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए हमारा व्हिपिंग क्रीम बन के तैयार है और ये देखिए हमारा पूरी अच्छी तरह से व्हिपिंग क्रीम बन चुका है। ऐसे मैं पलट रही हूँ तो वो गिर नहीं रहा, तो हमारा व्हिपिंग क्रीम एकदम परफेक्ट बना है। अब मैं यहाँ केक बोर्ड पर ये क्रीम लगा दूँगी। जो मैंने बड़ा वाला केक बनाया था, सबसे पहले मैं ये रखूँगी बड़े वाले केक को और इस पे मैं शुगर सिरप लगा दूँगी, इससे इसका मॉइस्चर बना रहता है। चारों तरफ हमें शुगर सिरप लगा देना है और इसके ऊपर मैं व्हिपिंग क्रीम लगा दूँगी। हमें चारों तरफ से फैला लेना है क्रीम को। अब इसमें, इसके ऊपर मैं टूटी फ्रूटी डाल रही हूँ, थोड़ा सा चोको चिप्स ऐड कर रही हूँ मैं और इसके ऊपर से मैं और क्रीम डाल दूँगी कि दूसरा केक का लेयर मैं डालूँ तो उसमें छेद ना हो। और इसे हमें चारों तरफ फैला लेना है क्रीम लगा के स्पैचुला की सहायता से। अब दूसरा लेयर भी मैं पलट के डाल दूँगी और इसके ऊपर भी मैं शुगर सिरप लगा दूँगी, इसका मॉइस्चर बना रहेगा। हाँ, हमें शुगर सिरप अच्छी तरह से लगाना है केक के ऊपर और इसके ऊपर मैं फिर से क्रीम लगा दूँगी और चारों तरफ से फैला दूँगी मैं।
और इस स्क्रैपर की सहायता से मैं इसे पूरा प्लेन कर लूँगी अच्छी तरह से। आपके पास स्क्रैपर ना हो तो एटीएम कार्ड जो फालतू का पड़ा हो, बेकार का जो बिना यूज़ का तो उसकी सहायता से भी आप ऐसे प्लेन कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बड़ा वाला केक पर क्रीम लग चुका है। अब मैं इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज में रख दूँगी सेट होने के लिए और अब छोटा केक को मैं क्रीम लगाऊँगी। तो इसके ऊपर भी मैं शुगर सिरप लगा दूँगी और उसके ऊपर से फिर मैं क्रीम लगाऊँगी और इसके ऊपर भी मैं टूटी फ्रूटी और चोको चिप्स डाल दूँगी और इसके ऊपर मैं क्रीम लगा दूँगी। और इसमें फिर मैं दूसरा लेयर डाल दूँगी केक का और इसके ऊपर भी मैं क्रीम लगा दूँगी और इसे भी हमें चारों तरफ़ से क्रीम लगा देना है। इसे स्पैचुला की सहायता से हमें प्लेन कर लेना है। और स्क्रैपर की सहायता से मैं प्लेन कर लूँगी। और इसे भी मैं सेट होने के लिए फ्रिज में रख दूँगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट या आधा घंटा तक भी आप रख सकते हैं। तभी हमें केक को डेकोरेट करना है।
तो ये देखिए हमारा क्रीम अच्छी तरह से लग चुका है चारों तरफ़ से। तो ये देखिए मैंने केक को फ्रिज से निकाल लिया है, जो पनीर टिक्का वाले स्टिक रहता है तो वही स्टिक मैंने लिया है। इसे मैंने दो टुकड़ों में तोड़ लिया है और दो दो टुकड़े में चार चार जगह लगा दूँगी। और स्टिक हम इसलिए लगाते हैं कि हमारा केक टूटे ना, जो इसके ऊपर केक रखेंगे तो हमारा टूटे ना। और मान लीजिए आप कहीं बाहर केक को ले जा रहे हैं, किसी दोस्त को गिफ्ट करना चाहते हैं केक वगैरह तो इसलिए स्टिक लगाया जाता है। आप घर में ही डबल टियर केक बना रहे हैं तो उसके लिए स्टिक लगाने की ज़रूरत नहीं है, बाहर ले जा रहे हैं तब उसके लिए ज़्यादा ज़रूरत रहती है ये स्टिक लगाना। तो अब इसके ऊपर मैं दूसरा छोटा केक रख दूँगी, चाकू से अच्छी तरह से पकड़ के, दो चाकू की सहायता से हमें स्टिक के ऊपर ही रखना है, एकदम बीच में, एकदम ध्यान से हमें रखना पड़ता है इसे। और धीरे धीरे करके मैं स्पैचुला को निकाल लूँगी। तो ये देखिए एकदम बीच में हमारा केक रखा चुका है। तो ये देखिए हमारा केक एकदम परफेक्ट बैठा बीच में। अब मैं केक को डेकोरेट करूँगी। आप जैसा चाहे वैसा डेकोरेट कर सकते हैं अपने केक को। तो यहाँ मैंने तीन कलर का यूज़ किया है और ग्रीन, येलो और ऑरेंज तीन कलर मैंने यहाँ यूज़ किया है। और इसी तीनों कलर से मैं डिज़ाइन बनाऊँगी अपने केक के ऊपर। हमें केक को डेकोरेट करने के बाद कम से कम सात से आठ घंटा में फ्रीज में केक को रखना है और केक हमारा उसके बाद अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। तो आप ऐसा केक बना के अपने बर्थडे, मैरिज एनिवर्सरी को सेलिब्रेट कर सकते हैं।
और ये मेरे पास सिल्वर ड्रॉप्स पड़े थे तो इसके ऊपर मैं सिल्वर ड्रॉप्स लगा दूँगी। और भी अच्छा लगेगा देखने में केक हमारा। तो ये चारों तरफ़ मैं सिल्वर ड्रॉप्स लगा दूँगी।
अब मैं ये किनारे किनारे चोको चिप्स लगा दूँगी। तो ये देखिए मैं चारों तरफ़ चोको चिप्स लगा दूँगी। तो ये देखिए हमारा केक बन के तैयार है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है देखने में हमारा केक। और इसके ऊपर मैंने आर्टिफिशियल फ्लावर लगा दिया है। फ्लावर लगाने के बाद हमारा केक और भी सुंदर लग रहा। और ये देखिए हमारा केक कटने के बाद कितना अच्छा दिख रहा है। Thanks for watching video.